Welcome to unlimited education दोस्तों मैं हूँ अभी जित मार में बात करने जा रहा हूँ आप लोगों का basic science and engineering के बारे में और आप लोगों का चल रहा है units and measurement का ये mock test score और ये आप लोगों का last test है ओके इसमें भी हम लोग 40 questions देखेंगे और इसमें थोरा सा हम लोग जो है सो थोरा और standard level का question देखें का ओके अगर आज आप लोग 33 प्लस भी लाते हो कोई बात नहीं है आप लोगों का preparation अच्छा है तो ये question वर 121 है 121 आपके सामने आप लोग इसको बनाव what is the unit of magnetic induction magnetic induction का यूनिट क्या होता है ये option है आपके सामने में ohm, volt, pharad and energy आप लोग पाउज करके बनाना कुछ लोगों का speed fast होता है कुछ लोगों का slow होता है तो आप लोग क्या करना पाउज कर लेना और उसके बाद बनाना ठीक है पीडिएफ के लिए आप लोग टेंस नमरत लोग काफी ज़्यादा मैसेज आते हैं पीडिएफ के लिए मैं भेज दूगा time का तुरा सा problem है एक ही बारवे मैं चारो टेस्ट का पीडिएफ आप लोगों को भेज दूगा क्वेश्चन नमर 122 देखो आप लोग का potential difference का unit क्या होता है क्वेश्चन नमर 123 है कि electric resistance का unit क्या होता है अभी starting है हम लोग थोड़ा-थोड़ा हलका question देख रहे है easy level का धीरे धीरे आप लोगों का level increase हो जाएगा और ये total 1 से लेकरके 160 questions और 1.1 से लेकरके 1.6 तक का सारा lectures सारा अगर आप लोग अच्छे से कर लोगे तो units and measurement का कोई भी question आप लोग नहीं छोड़ोगे question number 124 देखो astronomical distance जो होता है वो किसका unit है light year, angestorm, waiver और lux चलो question number 125 है आपका e wave length का जो हम लोग measure करते हैं वो किसमें करते हैं lux, waiver, angestorm और light year question number 126 आप लोगों का है कि what is the unit for measuring magnetic flux magnetic flux के लिए क्या हम लोग use करते हैं उसके measurement में lux, waiver, angestorm और light year चलो question number 127 देखो audible sound जो होता है उसका wavelength का यहाँ पे बात हो रहा है तो आप लोग इसको भी अच्छे से आज सीख जाओ बना करके देखो काफी ज्यादा अच्छा important question है आपके यह general science के point of view से भी आपका कि इसका range पूछा है कि कितना range में frequency रहता है मेरा ताकि वो audible हो कुछ question आपको linked है जब हम लोग mass weight and density परहेंगे तब आप लोग देखना आपको कितना फैदा होगा काफी सारा questions आपको पहले से आता रहेगा question आपको 128 देखो what is the range of mercury thermometer mercury thermometer का range बताना है मतलब आप यह कर सकते हो कि उसका freezing point और boiling point कितना होता है अगर आपको यह पता है तो आप वहां से भी आप इसका range decide कर सकते हो काफी आसान question है और काफी important question है यहां से बार बार ALP में पूछा जा चुका है mercury का boiling point कितना होता है freezing point कितना होता है ऐसे करके लोग पाउज करके बनाना आप लो question number 129 कौन सा device से हम लोग मेजर करते है potential difference between two points in a circuit ठीक है हर तरह से question घुमाया हुआ है ताकि कहीं से confusion ना हो आप लोगों को concept पे focus करना है सीखना है चलो question number 130 which units we use to express nuclear size nuclear size को express करने के लिए हम लोग कौन सा unit use करते है न्यूटन फर्मी टेसला या नन अफ द एवर 22nd December तक थोरा सा VG schedule है मेरा तो हो सकता है कुछ number of lecture आप लोगों का कम आए लेकिन 22nd 23rd December से लेकर के जब तक आप लोगों का exam होगा तर तक एक मैंना मैं अपना 100% दोंगा और उस बीच में जो है सो आपका lecture आने का speed भी काफी बढ़ जाएगा ठीक है तो आप लोग थोरा सा और आप लोग रिवीजन करो जितना मैंने अभी तक करवाया हुआ है उसका question अबर आप लोगों का 131 है कि the parsec is the unit of time energy distance और temperature और यहां से आपको comment करना है कि 1 parsec में कितना light year होता है 1 parsec equal to how many light years आप लोगों को comment करके बताना है चलो question number 132 tesla tesla किसका unit है magnetic flux magnetic field magnetic moment और magnetic induction यह total 160 questions more than enough है market में कोई साभी book खरीद लो मैंने जो content आपको provide किया हुआ है lecture में भी और mock test में भी वो आप यह समझ के चलो 5-7 book का combination है ठीक है कोई एक particular book आपको इतना सारा content दे ही नहीं पाएगा इसलिए और market में कोई अच्छा book भी available नहीं है तो ज्यादा दिमाग खराब करने का जरूवत नहीं है revision करने के लिए आपको 1.6 तक देखो अच्छे से theoretical portion को revise करो और यहां mock test में 160 questions जो मैंने आपको दिया है यहां से आपको प्रैक्टिस करो और जिस हिसाब से मैं solution provide करता हूं वो सबसे ज्यादा vital role play करेगा आप लोगों के preparation में तो उसको आप लोग अच्छे से देखना समझ समझ के और हो सकता है possible हो तो आप लोग note down भी किया करना question number 133 देखो कि the unit of noise pollution noise pollution जो होता है उसको हम लोग किस में measure करते हैं पी पी एम में डेसी वल में डेसी मल में और none of the above question number 134 है आपका कि SI unit of work joule 9 kg newton question number 135 देखो मास का SI unit क्या होता है जितना असान आपको अभी लग रहा होगा थोरा देर में आपको फिर level का भी पता चलेगा question number 136 देखो force का SI unit क्या होता है कुछ लोग बोलते हैं sir level increase कीजिए देखो chapter के level के हिसाब से question का level होगा ना बढ़र रहे हो units and measurement तो आपको unit और measurement के ही बारे में पढ़ना है यहाँ पर level क्या बढ़ा है question number 137 देखो इसा unit of pressure is kg, joule, 9 और पास्कल आप लोग revision के लिए tensor मत्यों, mock test के माध्यम से मैं आपको अच्छा से complete preparation करवा रहा हूँ इससे परले मैंने आपको theory दिया हुआ है अभी मैं mock test करवा रहा हूँ जब मैं PDF दोंगा आप लोग उनको तो वहाँ से आप लोग जगे सो quick revision कर लेना question 138 देखो a device used for measuring the depth of the sea repetition भी है यह सब question में लेकिन क्या करोगे इतना ज़्यादा important है कि याद रखना भी ज़रूरी है question 139 thermostat क्या होता है question 140 देखो atmospheric pressure जो होता है उसको measurement करते है किसमे altimeter, birometer, hygrometer और hydrometer question 141 है आपका कि one astronomical unit is the average distance between Mars and the Sun, Earth and the Sun, Jupiter and the Sun, Earth and the Moon काफी ज़्यादा important concept और confusing question आप इसको कहा सकते हो question 142 है a device used for converting AC into DC is called मैंने आपको अच्छे से बताया हुआ है background noise को आप लोग avoid करना मेरा जो घर है इसके बगल में ही main road है तो वो vehicle बगराँ चलता रहता है इस वज़े से आपको background noise मिलता होगा तो उसको आप लोग avoid करना question 143 है आपका which of the following devices converts electrical energy into mechanical energy और यह सारा आपको बताया हुआ inductor, dynamo, transformer, electric motor मेरा हर एक lecture एक दूसरे से linked होता है अगर आप अच्छे से देखे होगे 1, 2, 3 तो यह fourth में आपको काफी ज़्यादा help मिल जाएगा चलो question 144 देखो फैराड है फैराड किसका unit है आपका resistance, inductance, capacitance और conductance, दो से 3 second का question है question और 145 डाइनेमो में क्या होता है heat energy में, mechanical energy का conversion होता है electrical energy में, electrical energy का conversion होता है mechanical energy में और electrical energy का conversion होता है magnetic energy में चलो 146 देखो, wise जो है उसका measurement हम लोग किस unit में करते हैं question number 147 है आपका thickness of the ozone layer is measured in which unit dv, du, dawson unit ppv और ppm time मैं जान बूज करके आपको कम दे रहा हूँ point number 1 कि आप पाउज करके बना सकते हो point number 2 यह आपका last revision test है इस chapter का तो अभी तक आपको सारा चीज आना चाहिए point number 3 कि मैंने 6 lecture आपको अल्रेडी provide किया हुआ है इतना ज्यादा पढ़ाने के बाद भी अगर आप लोगों को problem होता है तो फिर आप लोग पढ़ हो question number 148 the equivalent जो होता है आपका one adoption unit इसका जो value आपका सकते हो यह किसके वराबर होता है one adoption unit equal to question number 149 है एनिमो मीटर यह क्या मेजर करता है net radiation, wind velocity, wind direction, relative humidity अब आप लोगों का कुछ standard level का question शुरू हो सकता है काफी लोगों का हो सकता है इसमें दिमाग हिल जाए लेकिन आप लोग देख ले ना क्योंकि यहाँ से आपका सारा concept clear हो जाएगा यह आपका data दिया हुआ है 10 cm, 12 cm, 9 cm, 8 cm, 13 cm और question के हिसाब से आप से पूछा गया कि mean absolute error कितना होगा और यह चार option है आपका आप लोग पाउज करके आराम से इसको बनाना तुरंत महीं बनेगा आप से यह पाउज करके बनाना question number 151 देखो इसमें आपको number of significant figures बताना है कुछ लोगों ने comment किया था sir conversion करवाईए तो वो मैं आप लोगों को mass, weight and density में करवा दूँगा ठीक है वहाँ पे हम लोग कर लेंगे कहीं पे भी पढ़ो पढ़ने से मतलब है सीखने से मतलब है और वैसे यहाँ पे भी आपको एक question दिखेगा conversion का काफी ज़्यादा standard question 152 देखो कि आपका ये है digit दिया हुआ तीन नंबर आपका दिया हुआ है 436.32 227.2 और 0.301 और आपको इसका sum करके और appropriate significant figure के term में आपको बताना है कि इसका value कितना होगा इसका summation इसमें जिनका भी score 35 प्लस आ जाएगा आप लोग एकितम से units and measurements से tension free हो जाना question number 153 देखो कि mass और volume आपका दिया हुआ है किसी भी body का mass आपका है 4.237 gram और आपका volume दिया हुआ है 2.5 cm और आपको बताना है इसका density कितना होगा और यह भी आपको correct significant figure के term में ही बताना है और यह 4 option है आपका question number 154 देखो आपका यह number दिया हुआ है 2.745 और 2.735 और on rounding off to three significant figures will give आपको यह बताना है मत्तब इस number का rounding करेंगे rounding off करेंगे three significant figure तक और इस number का rounding off करेंगे three significant figures तक और किसका क्या value होगा वो हम लोगों को बताना है काफी ज़्यादा important concept यहाँ अगर आपको अच्छा से बना देते हो तो एक concept आपका significant figure का clear हो जाया question number 155 है आपका कि the length and breadth of a rectangle seat are 16.2 cm and 10.1 cm respectively the area of the seat in appropriate significant figures and error is कभी कभी आप लोग question को option के help से भी बनाने का कोशिस कर सकते हो और थोड़ा से अपना presence of mind अगर लगाओगे तो यह question आप 5 से 10 second के अंदर भी बना सकते हो पाउज करके आराम से आप लोग बनाना question number 156 है आपका कि which of the following pairs of physical quantities doesn't have same dimensional formula question number 157 कि which of the following measurement is most precise यह आपका चार डेटा दिया हुआ है और इसमें से आपको बताना है कुछ नहीं है question में सिर्फ आपको यह बताना है कि इस चार डेटा में से कौन सा डेटा हम लोगों को ज्यादा accurate result देगा measuring की case में question number 158 है कि the mean length of an object is 5 cm आपका mean length दिया हुआ किसी object का 5 cm और पुछा गया है कि which of the following measurement is most accurate 4.9 cm 4.805 cm 5.25 और 5.4 cm question number 159 देखो कि young's modulus आपका दिया हुआ है यह data दिया हुआ 1.9 into 10 to the power 11 है newton per meter square और आपको बताना है कि जब इसका हम लोग का version cgs में करेंगे dynes per cm square में तो it will be equal to कितना हो जाएगा इसका value और यह आपका option में दिया हुआ है थोरा सा hint किया हुआ है कि 1 newton में 10 to the power 5 dynes होता है और 1 meter square में 10 to the power 4 cm square होता है वैसे इसको यहाँ नहीं देना चाहिए लेकिन आप लोगों को यह दे दिया है तो question को और easy कर गिया है अब आपको बताना है यह conversion से question है आपका अगर यह आप बना लेते हो तो समझो कि आप SI to serious conversion जान गए पाउज करके अराम से solve करना वीडियो को ज्यादा लंबा करने से कोई फैदा नहीं है मेरा main मकसद है आपको question provide करना ठीक है आप लोग पाउज करके बना हो अच्छे से और जब answer sheet दूँगा तब आप लोग अपना-पना score comment करना और solution जरूर देखना solution से ज़्यादा फैदा होगा आप question number 160 देखो कि अगर momentum को पी से रिपरजन करते हैं area को ए से रिपरजन करते हैं और time को टी से रिपरजन करते हैं या इस तीनों को fundamental quantity मान के चलते हैं तब हम लोगों को इस तीनों के term में energy का dimensional formula बताना है चलो आप लोग वेट करो answer की का और solution वाले test का तब तक मनस एकजाम का तयारी करो तो आज यह आपका last mock test था और आज के बाद units and measurement आपका complete 1.1 से 1.6 तक अच्छे से देखो notes वान आओ और यह 160 questions का आपको जित्मा बार practice करना है उत्मा बार आप लोग प्रेक्टिस करो मैं PDF होगा तो आप लोगों को एक ही बार में चारो का चारो दे दूंगा क्लिक है और चलो मिलते हैं नेक्स लेक्चर में थैंक यू